उत्तर परदेश के हमीरपूर से एक दिल को जचकोर कर रख देने वाली घटना सामने आई है कभी जिस बेटे को सीने से चिपका लिफटाया था और कंधे पर बिठा कर घुमाया था जिस बाप ने बुढ़ापे का सहारा मान के अपना पसीना बहा कर बेटे को पाल पोस कर जवान किया था वही बेटा अपने ही बाप के खून से हाथ धो कर फरार हो गया है वारदात के बाद ग्रामिनों में संसनी फैल गई है जानकारी के अनुसार कि सान जगत के परिवार में सिर्फ अपनी पत्नी और पंदरा साल की एक नाबालिक बेचा अंकित सहीं नहीं है किसी बात पर बाप बेटे के बीच मामली विवार हो गया था तभी गुसे में आकर अंकित ने बाप पर इंट वार कर घायल कर दिया बेटे के हमले से पिता लहू लुहान होकर गिर पड़ा चीक पुकार सुनकर पडोसी भी उसके घर पहुँच गए परिजनों के साथ पडोसी आनन फानन उसके अस्पतार ले गए डोक्टरों ने उपचार शुरू किया लेकिन उसकी मोथ हो गई इस बात की जानकारी होते किशोर बेटा मोके से फरार हो गया जानकारी पर पुलिस पहुँची तो परिजनों ने पहले बेटे द्वारा पत्थर से हमला कर पीटा की हत्या करने की जानकारी दी पुलिस से शव कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दी आईवा हत्या रोपी पुतर की तलाश शुरू कर दी है देखा जब देखा है तो डरा था फिर आप लोग कहां ले गए बर्गवा अस्पताल ले गए सव नमर आई थे पूची में गए थे डाक्टों ने क्या आता है डाक्टन कहां खतम हो गया तब पुलिस आई उसके बाद प्रामीट लए गाए गाई गटना हुए गाव में आप वो दारू के लगती थे इनके पास कम सकम पचास साथ भी खेती थी और साम के वक्त जो है बाप बेटों में कुछ जड़ा फो गई जिसकी वज़े से बेटा कमरे के अंदर चला गया और पता नहीं अचानक गिर गए वो फिसल गया पैर क्या हुआ और उनकी गायल हो गए उ पर उसके बाद में हमिरपूर ले गए हमिरपूर में भी वहां मोर्चिरी में उनको रख दिया गया अभी हम लोग जा रहे हैं पोस्ट माडम के लिए और फिर देखते हैं क्या होता आगे जगाओ में जगण सिंग नाम के विक्ति है उसके बेटे अंकित ने जगड़े में इसको चोट कर दी इससे सर पे चोट लगने से उसके मृत्ती हो गई है पुलिस कारवाई कर लगी तो घर बे टोका टाकी को ले करके विवाद हुआ था इसे ही लिटन स्कुब रपाने के लिए बेल इकन को फिली कर हमारी चैनल को लाइड, शेर अंढ सुब्स्क्राइब करें हैंनेवाद